दूसरा एग्जाम्पल डिस्कस कर रहे थे हम। Ram started business with cash व्यवसाय शुरू किया उसने कैश और फर्नीचर से। फिर से हर ट्रांजैक्शन को हमें देखना है कि ये कौन सी दो जगह जाने के लिए तैयार है। पहला कैश और फर्नीचर। कैश और फर्नीचर को किस कैटेगरी में डाल सकते हैं हम? एसेट में। दूसरी बात, क्योंकि ये बिजनेस शुरू करने के लिए इस कैश और फर्नीचर को लेकर आया है, इसलिए दूसरा नाम हम इसका दे सकते हैं कैपिटल। ये हमारा दूसरा एग्जाम्पल हुआ। और एग्जाम्पल लेते हैं हम इसी कंटिन्यूएशन में। For example, loan taken from bank rupees fifty thousand. For example, ये आपको कोई भी चीज़ें लिखने की ज़रूरत नहीं है, केवल डिस्कस कर रहे हैं। मैं सब चीज़ें आपको एक एक करके बताऊंगी क्या चीज़ कहाँ पर आनी है। Loan taken from bank rupees fifty thousand. यदि हमने बैंक से लोन लिया है, लोन लेने का मतलब बैंक से उधार लेना, उधार कहाँ आना चाहिए? एसेट में, कैपिटल में या लाइबिलिटी में? लाइबिलिटी में, यानी कि हमने बैंक से उधार लिया तो पचास हज़ार की हमारी लाइबिलिटी बढ़ गई। दूसरी बात, ये पचास हज़ार रुपये हमारे बैंक अकाउंट में आए होंगे, या तो हमारे बैंक अकाउंट में आए होंगे या हम बैंक में लेने गए तो हमने इसमें से कैश निकाल लिया होगा। तो बैंक में पैसा होना या कैश होना, ये क्या होता है हमारे लिए? एसेट। तो इसलिए इसका प्रभाव पड़ा दो जगह, एसेट में और लाइबिलिटी में। तो ऐसे अलग-अलग एग्जाम्पल्स हैं, अलग-अलग ट्रांजैक्शंस होती हैं जिनका हमें प्रभाव देखना होता है कि वो कहाँ पर पड़ रहा है, एसेट पर पड़ रहा है, कैपिटल पर पड़ रहा है या लाइबिलिटी पर पड़ रहा है, और फिर उसके अकॉर्डिंगली हम क्वेश्चन करते चले जाते हैं। मैं कुछ-कुछ ट्रांजैक्शंस आपको लिखवाऊंगी जो कि आप साथ-साथ में लिखते जाएंगे कि कौन सी ट्रांजैक्शन का कहाँ पर प्रभाव पड़ता है, और फिर उससे रिलेटेड क्वेश्चन मैं आपको दूंगी। नंबर वन, सब यहाँ पर लिखिएगा नोट्स। कैसे नोट्स? अकाउंटिंग इक्वेशन। धीरे धीरे हम इन नोट्स को कंप्लीट करेंगे। Notes, accounting equation. Number one, started business with cash. Started business with cash. Her transaction का देखना है कहाँ कहाँ पर प्रभाव पड़ेगा। दो जगह पर प्रभाव पड़ेगा। क्या करेंगे हम इसको? कैश में प्लस कैपिटल में प्लस। नोट कर लीजिएगा। नंबर टू, सोल्ड, सॉरी पहले परचेज करेंगे, परचेज्ड गुड्स फॉर कैश। अगर हमने कैश में गुड्स खरीदी, यदि हमने गुड्स खरीदी, गुड्स मतलब माल जिस वस्तु में हम व्यापार कर रहे हैं, याद रखिएगा जब गुड्स हम खरीदते हैं, माल खरीदते हैं, हमारा स्टॉक बढ़ता है। स्टॉक वर्ड याद कीजिए आपने कहाँ पर देखा था, स्टॉक आपका आ रहा है। दो एसेट्स के नाम आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, गुड्स और कैश। स्टॉक हमारे पास आ रहा है और कैश हमारे पास जा रहा है, दोनों ही हमारे लिए क्या है, एसेट्स। ये भी हमारे लिए एसेट है, ये भी हमारे लिए एसेट है। तो स्टॉक हमारे पास आएगी तो स्टॉक में क्या करें, प्लस, और कैश हमारे पास से जाएगा तो कैश में से करेंगे माइनस, कैश में से घटा देंगे। बिल्कुल इसी तरीके से जब हमने गुड्स खरीदी तो माल हमारे पास आया, हम गुड्स बेच भी तो सकते हैं। तो थर्ड पॉइंट, हम फर्नीचर भी खरीद सकते हैं, purchased furniture, furniture for cash. अब देखिए कौन कौन से दो नाम हैं जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, कौन कौन से दो नाम दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर, फर्नीचर और कैश, दोनों ही हमारे लिए एसेट हैं। फर्नीचर, बिल्कुल लॉजिक यहाँ पर यहाँ पर लगाते जाइएगा, कोई अकाउंटेंसी नहीं है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अकाउंटेंसी मैथमेटिक्स नहीं है, केवल यहाँ पर जमा घटा हमें करना है। Furniture, purchase furniture for cash, furniture आया तो फर्नीचर में क्या करें हम इसको, प्लस, और कैश हमारे पास गया तो कैश में से क्या करें इसको, माइनस। तो ये दो काम हम कर सकते हैं यहाँ पर, ये तीनों नोट कर लीजिए और डिस्कस करेंगे इसके अलावा। वीडियो को पॉज करके इसको नोट कर लीजिएगा। बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमने परचेज किया ऐसे ही हम बेच भी सकते हैं। तो सोल्ड गुड्स फॉर कैश, अगर हमने गुड्स को बेचा तो गुड्स दो नाम हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, एक तो गुड्स का दिखाई दे रहा है और एक कैश का दिखाई दे रहा है। तो गुड्स को दूसरे नाम से हम किस नाम से जानते हैं यहाँ पर, स्टॉक और कैश। अब क्योंकि गुड्स हमने बेच दी, सोल्ड मतलब बेचना, सोल्ड मतलब बेचना, हमने बेच दी, गुड्स बेच दी तो गुड्स हमारे पास से चली गई, जो चीज़ हमारे पास से चली गई उसे स्टॉक में से माइनस और कैश आ गया उसके बदले में, तो कैश में प्लस। अभी फ़िलहाल आप इतनी ही समझिए, चार ट्रांजैक्शन ही समझिए, धीरे धीरे हम इनको करेंगे, इनसे रिलेटेड नोट्स डिस्कस करेंगे। एक बार दोबारा से देखिए हमने क्या समझा।
नंबर वन, सबसे पहले बिज़नेस को शुरू करने के लिए, ये वाली ट्रांजैक्शन हमें हर सवाल में मिलेगी। बिज़नेस को शुरू करने के लिए started business with cash, cash तो दो नाम हमें यहाँ पर मिले, कैश और क्योंकि बिज़नेस को शुरू करने के लिए लेकर आए, बिज़नेस को शुरू करने के लिए जो भी धन या संपत्ति लेके आए उसे हम किस नाम से जानते हैं? कैपिटल के नाम से। और कैश, बिज़नेस शुरू करने के लिए कैश लेके आए तो कैश में प्लस, कैपिटल में प्लस। कैश क्या है हमारे लिए? एसेट। तो हमारा जो लेखांकन समीकरण है asset is equal to capital जमा लायबिलिटीज, इनमें से कोई ना कोई दो नाम हमें हर ट्रांजैक्शन में मिल जाएँगे। यहाँ पर वो दो नाम कौन से कौन से मिले हमें? एसेट और कैपिटल। दूसरा, परचेज गुड्स फॉर कैश, यहाँ पर हमें दो नाम क्या मिले? पहला भी एसेट और दूसरा भी asset. Purchase goods for cash, goods I cash चला गया। गुड्स आती हैं किस नाम से लिखा जाता है? स्टॉक के नाम से। कैश जाता है किस नाम से लिखा जाता है? कैश के नाम से। स्टॉक में प्लस, कैश में से माइनस। अगला, purchased furniture for cash, furniture खरीदा, दो नाम आए, ये भी हमारी एसेट है और कैश भी हमारा एसेट है। फर्नीचर आया, कैश चला गया, फर्नीचर में प्लस कर दिया, कैश में से माइनस कर दिया। धीरे धीरे हम ट्रांजैक्शंस पे बढ़ेंगे। पहले केवल ये चार ट्रांजैक्शंस याद करने की कोशिश कीजिएगा, फिर इस नेक्स्ट क्लास में इससे रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तब हम उसको करेंगे। Sold goods for cash, stock में क्योंकि गुड्स बेच रहे हैं तो कैश हमारे पास आ जाएगा और स्टॉक हमारे पास से चला जाएगा।